नमस्कार दोस्तों, जेबी स्टडी पॉइंट के यूट्यूब चैनल में स्वागत है। तो दोस्तों आज हम एक विशेष टॉपिक पर चर्चा करने वाले हैं, क्योंकि देखो जब बच्चा नेट जेआरएफ पास करता है तो वो सोचता है कहीं ना कहीं मेरा पीएचडी में एडमिशन हो जाए, चाहे सेंट्रल यूनिवर्सिटी में हो चाहे स्टेट यूनिवर्सिटी में हो। तो सबसे पहले दोस्तों उसके सामने समस्या आती है रिसर्च प्रपोजल, या उसको बोल सकते हैं शोध प्रस्ताव, या उसको बोल सकते हैं सिनोप्सिस। ठीक है, आप मेरे हाथ में देख सकते हैं ये मेरी खुद की जो है रिसर्च सिनोप्सिस है। तो दोस्तों आज हम इस पर चर्चा करेंगे भाई ये कैसे बनती है, ठीक है, इसमें क्या-क्या मेन टॉपिक, टॉपिक होते हैं, मेन मेन पॉइंट होते हैं। तो देखो दोस्तों, जैसे आपने पीएचडी का फॉर्म भर दिया और आप लिस्ट में नाम आपका आ गया, फिर आपको बोलते हैं कि भाई आपको सिनोप्सिस लानी है, तो वहाँ क्या टॉपिक का चयन करें, है ना। तो देखो टॉपिक का चयन कैसे करते हैं इस पर मैं एक अलग वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि देखो आज हमारा जो टॉपिक है वो है हाउ टू क्रिएट सिनोप्सिस। भाई आपका, आपने रिसर्च मेथोडोलॉजी पढ़ी होगी, ठीक है, तो उसमें सबसे पहला होता है टॉपिक का चयन। आपने टॉपिक का चयन कर लिया, ठीक है, और देखो मेरा आप देख सकते हैं मेरा जो टॉपिक का है वो स्वतंत्रतोत्तर भारत में सामाजिक न्याय, ठीक है, ये मेरा टॉपिक है। तो अब हम इस टॉपिक पर कैसे सिनोप्सिस तैयार करें, तो आइए देखो मैं आपको थोड़ा सा नज़दीक जाकर दिखाता हूँ, क्योंकि देखो सबसे ज़्यादा टेंशन वाली बात होती है कि भाई सिनोप्सिस कैसे तैयार करें, कैसे लिखें बिना किसी गाइड के, क्योंकि देखो गाइड से पहले कई जगह ऐसे होता है कि गाइड से मिलने के बाद में सिनोप्सिस बनाते हैं हम, और कई जगह ऐसा होता है कि गाइड से बिना मिले हमको सिनोप्सिस बनानी पड़ती है। तो सबसे ज़्यादा दिक्कत वहीं आती है जहां बिना गाइड के हम सिनोप्सिस बनाते हैं, क्योंकि भाई हमें इंटरव्यू में इसको पेश करना होता है। तो देखो मैं आपको इसको बिल्कुल ब्रीफ नॉलेज दूंगा आज, और मैं चाह आज की जो नॉलेज होगी दोस्तों वो बहुत काम में आने वाली है, बिल्कुल प्रैक्टिकली देखो मेरा है, ठीक है, आप देख सकते हैं। तो मैं आपको इसको जो है दिखाने वाला हूँ पास से, ठीक है। देखो आप देख सकते हैं, देखो टॉपिक का जो नाम है वो स्वतंत्रोत्तर भारत में सामाजिक न्याय है, ठीक है।
ये इसका फ्रंट पेज है, ठीक है, ये सिनोप्सिस का फ्रंट पेज है। आप यहाँ पर जो है अपनी जो यूनिवर्सिटी है उसका लोगो लगा सकते हैं और यहाँ पर आपको लिखना पड़ेगा जो आपकी यूनिवर्सिटी, जैसे मेरी यूनिवर्सिटी का नाम था चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी, तो फिर लिखना आप इतिहास विषय में पीएचडी की उपाधि हेतु शोध प्रस्ताव, ठीक है। इसके नीचे आपको लिखना है शोध निर्देशक, अगर आपके अलॉट पहले से मिल चुके हैं तो आपको लिखना पड़ेगा, अगर नहीं लिखे तो आपको ब्लैंक छोड़ देना है यहाँ पर, ठीक है। और शोध छात्र अपना नाम, जैसे मेरा नाम है, और नीचे लिखना है इतिहास विभाग, जो भी आपका कॉलेज हो, मेरा नाम दो, देखो आप कॉलेज का नाम है और वर्ष दे रखा है। अगर हम सबसे पहले पेज पर चलें तो बिल्कुल सेम टू सेम यही चीज़ होगी, ठीक है। आप देख सकते हैं बिल्कुल हमारे सर के साइन हैं, मेरे साइन हैं, ठीक है। 2017 की सिनोप्सिस है ये। तो अब देखो सबसे पहला जो पेज होगा वो होगा प्रस्तावना का। आप देख सकते हैं प्रस्तावना, ठीक है। प्रस्तावना आपको दोस्तों टॉपिक से संबंधित लिखनी है, ठीक है। जैसे कि हमने देखो हमारा टॉपिक है स्वतंत्रोत्तर भारत में सामाजिक न्याय, तो हमने शुरू किया है भारतीय स्वतंत्रता संग्राम अपने सतत एवं व्यापक परिप्रेक्ष्य में लोकतांत्रिक मूल्यों को स्थापित करता रहा, परंतु राजनीतिक आज़ादी के साथ साथ सामाजिक व आर्थिक समानता प्रदान करना हमारे निर्माताओं के लिए एक चुनौती थी, ठीक है। यानी कि मेरा जो टॉपिक दोस्तों स्वतंत्र भारत के बाद का है। अब सबसे पहला टॉपिक आपको लिखना है प्रस्तावना, ठीक है। उसके बाद में अगला जो मेन पॉइंट होगा प्रस्तावना का वो होगा आपका अध्ययन का उद्देश्य, ठीक है। अध्ययन का उद्देश्य, तो अध्ययन के उद्देश्य में आप चार पांच मेन मेन पॉइंट जो है जैसे मैंने लिख रखा है तो ऐसे लिख सकते हैं, जैसे कि भारत में सामाजिक न्याय की संकल्पना का उचित मूल्यांकन करना, कि आप क्या करोगे, अध्ययन का उद्देश्य क्या है। उसके बाद आप देख सकते हैं अध्ययन का महत्व, ठीक है, एक पॉइंट डालना अध्ययन का महत्व। जैसे कि मैंने लिखा है यह विषय तुलनात्मक रूप से परंपरागत इतिहास से भिन्न रहते हुए भी सामाजिक और राजनीतिक इतिहास से संबंधित है, ठीक है। इस तरीके से आप लिख सकते हो। और अगला जो मेन पॉइंट होगा वो होगा अध्ययन की प्रासंगिकता, ठीक है। जैसे कि प्रासंगिकता क्या है दोस्तों, स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद संविधान द्वारा भारत के लोगों को दिया गया समानता, सामाजिक और आरक्षण आदि के अधिकार वास्तविक रूप से लोगों को मिले, क्यों नहीं मिले, ठीक है। फिर उसके बाद में आपका जो टॉपिक है उसकी अध्ययन की कालावधि क्या है, जैसे कि मैंने लिया था उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ चौंसठ तक।
आपका देखो जो भी आप टॉपिक तैयार करें उसमें जो समय है वो ज़रूर मेंशन कीजिएगा, ठीक है। बिना समय का रिसर्च पेपर सही नहीं होता है। इसके बाद अगला जो टॉपिक होगा वो होगा शोध प्रबंध के संभावित अध्याय, क्योंकि दोस्तों हमें जो भी हमारे थीसिस लिखने होगी हमारी, तो उसके लिए अध्याय लिखने होंगे, उसका हम शोध प्रस्ताव में ही उल्लेख करेंगे, ठीक है। मेरे छः हैं तो आप सात ज़रूर लिखना, सात। इसके बाद में अगला जो आएगा टॉपिक पॉइंट वो है शोध प्रविधि। जैसे कि मैं कहाँ कहाँ से इन अपने थीसिस या शोध के लिए डाटा कलेक्ट करूँगा, जैसे कि मौलिक शोध का संकलन देश के महत्वपूर्ण स्थानों में स्थित पुस्तकालयों, शोध संस्थानों, अभिलेखागारों, क्षेत्रीय डिवीजनों व जिलों के संग्रहालयों आदि से किया जाएगा। डिजिटल रूप में भी आप, ठीक है, तो आप इस तरीके से भी लिख सकते हो, ठीक है। इसके बाद अगला जो टॉपिक आएगा दोस्तों पॉइंट वो है संदर्भ ग्रंथ सूची। तो लगभग इसमें आपको लगभग बता रहा हूँ मैं 20 से 25, देखो मैंने 20 लिखे हैं तो आपको 20 से 25 जो है संदर्भ ग्रंथ सूची यानी कि कौन कौन सी बुक का आप वो करोगे, क्योंकि इसमें पहले देना पड़ता है हमें, और इन्हीं को जो है आप अपने थीसिस में इंक्लूड करना, कुछ बुकों के नाम जो है इसमें ज़रूर रखने होते हैं, ठीक है। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको हमारी ये सिनोप्सिस की वीडियो अच्छी लगी होगी। आप देखो हमारा व्हाट्सएप नंबर है eight seven double five four seven five three one two, ठीक है, और या हमारे जे बी स्टडी पॉइंट के ऐप को डाउनलोड करके इस सिनोप्सिस की पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। सिनोप्सिस की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, कैसे बनती, जैसे हमारी सिनोप्सिस है ऐसे मिलेगी आपको। मुझे कोई डर नहीं है कभी आप हमारे सिनोप्सिस को ले लोगे, क्योंकि हमारा जो है पीएचडी हो चुका है। तो आप इस सिनोप्सिस की पीडीएफ हमारे जेबी स्टडी पॉइंट के ऐप को डाउनलोड करके स्टडी मटेरियल में जाकर डाउनलोड कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई भी पैसे नहीं है। तो फ्रेंड देखो अगर आपको मुझसे बात करनी है तो हमारा नंबर है eight seven double five four seven five three one two, आप संपर्क कर सकते हैं, हेल्प मिलेगी पूरी, ठीक है। टॉपिक का आपको पता होना चाहिए, अगर टॉपिक का पता नहीं होता है, है आपको तो मैं ये अलग से वीडियो बनाऊंगा। तो फ्रेंड्स कैसी लगी आपकी वीडियो, आशा करता हूँ हेल्पफुल होगी। धन्यवाद। अगर वीडियो अच्छी लगी हो चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना। Thank you, thank you very much.